दोस्तों, कभी कभार ऐसा लगता है कि हमारी धरती एक खतरनाक जगह बन सकती है रहने के लिए। विज्ञान जैसे जैसे ब्रह्मांड को समझने की कोशिश कर रहा है, वैसे वैसे अलग और नए प्रकार के रहस्य हमारे सामने आ रहे हैं। विज्ञान ने अब तक हमारे समंदर का सिर्फ पाँच प्रतिशत ही खोजा है। हर किसी व्यक्ति को इस बात का डर है कि समंदर की गहराई में कौन कौन से जीव बसते हैं। ऐसी एक समुद्री जीव है cthulhu, जिसका सबसे पहला उल्लेख साल उन्नीस सौ अट्ठाईस में एच पी लवक्राफ्ट नामक ऑथर ने अपनी book the call of Cthulhu में किया। यह किताब इतनी मशहूर हुई कि लोगों ने इसे असली मानना शुरू कर दिया और कई लोगों का तो मानना है कि cthulhu एक असली जीव भी हो सकता है जो अरब सागर की गहराई में बसता है। इस किताब के आने के बाद cthulhu से जुड़े रहस्य बड़ा रूप लेने लगे और लोगों के मन में cthulhu का डर बैठने लगा। तो क्या होगा अगर cthulhu सिर्फ किताब के पन्नों में ही सिर्फ ना पाया जाता हो, बल्कि असल में समंदर में मौजूद हो? हमारी दुनिया किस तरह से बदल जाती अगर हम cthulhu जैसे जीव की खोज कर लेते? चलिए दोस्तों, इन प्रश्नों के उत्तर खोजें। एच पी लवक्राफ्ट की किताब में cthulhu को cthulhu से नहीं बल्कि अजीब से नाम से पुकारा गया है। किताब में ऐसा लिखा गया है कि cthulhu का नाम किसी एलियन भाषा में है जिसे इंसान ना तो समझ सकता है और ना ही बोल सकता है। किताब में कुछ ऐसा लिखा गया है जिसे सुनकर आप भी cthulhu के असली में पाए जाने का विचार करने लगेंगे। किताब के अनुसार cthulhu पृथ्वी का जीव नहीं है, बल्कि उसका जन्म तेईस नेब्यूला में वोर नामक ग्रह पे हुआ और कई सालों बाद cthulhu पृथ्वी ग्रह पर आकर यहीं बस गया। पृथ्वी ग्रह पे आने के बाद ऐसा माना जाता है कि cthulhu का कई और भयंकर जीवों से युद्ध हुआ, लेकिन आखिर में सबने शांति से पृथ्वी पर रहने का निश्चय किया। ऐसा माना जाता है कि उसने अरब सागर में रहने का निश्चय किया था और रिले नामक शहर का निर्माण किया। शहर बनाने के बाद वे अरब सागर की गहराई में एक लंबी नींद के लिए चला गया और सब कुछ ठीक था, लेकिन डायनासोर के अंत के दौरान पृथ्वी पे बड़ी आपदा आ पड़ी और cthulhu का बनाया हुआ शहर भी पानी में डूब गया और cthulhu हमेशा के लिए अरब सागर की गहराई में कैद हो गया। कहते हैं कि जिस दिन कोई व्यक्ति cthulhu के गुमनाम शहर रिले को ढूंढ लेगा, उस दिन cthulhu फिर से जाग उठेगा और पूरी दुनिया पे राज करेगा। उसका बनाया हुआ शहर बड़े-बड़े पत्थरों और मूर्तियों से बनाया गया था और आपको यह जानकर हैरानी होगी, लेकिन वैज्ञानिकों को समंदर से कई बार ऐसे अवशेष मिले हैं जिसे देखकर ऐसा लगता है मानो सच में कोई ऐसा शहर पृथ्वी पे हुआ करता था जो कि पानी में डूब गया। किताब में cthulhu को एक विशाल जीव माना गया है जो कि एक सौ पचास से एक सौ साठ फीट तक ऊंचा है। cthulhu का मुंह एक octopus का है जिससे पैंतालीस टेंटिकल्स बाहर की ओर निकलते हैं। इसके इंसानों जैसे हाथ पैर हैं, लेकिन सबसे खतरनाक बात cthulhu की ये है कि इस जीव के पीठ पर एक ड्रैगन की तरह पंख मौजूद है, जिसके कारण यह पानी में भी रह सकता है और हवा में भी उड़ सकता है। cthulhu की आंखों को हिप्नोटाइजिंग माना गया है, यानी कि अगर कोई इंसान इस जीव की आंखों की ओर देख ले तो वह पागल हो जाएगा और cthulhu उसे हर रूप से कंट्रोल भी कर सकता है।
H P Lovecraft ने ऐसा लिखा है कि Cthulhu का जन्म सिर्फ इंसानों के दिल में भय बनाने के लिए हुआ है। इस बात का भय कि अगर प्रकृति से हमने छेड़छाड़ की कोशिश करी तो समंदर की गहराई से इंसानों का अंत जाग उठेगा। अगर ये जीव समंदर में सो रहा होगा तो हमें कभी भी Cthulhu के अस्तित्व की खबर नहीं हो पाएगी, क्योंकि अगर किसी व्यक्ति ने गहरे समंदर में से खोजा तो Cthulhu उसे वहीं खत्म कर देगा और यदि कोई जिंदा लौट भी आए तो हम कभी भी उसकी बातों पर विश्वास नहीं करेंगे। अगर ऐसा कोई व्यक्ति Cthulhu को देखकर वापस आ जाए तो वह उसकी हिप्नोटाइजिंग शक्ति के कारण कंट्रोल में होगा और धरती पर लौट के Cthulhu के जागने की तैयारी में लग जाएगा। अगर Cthulhu फिर से जाग उठता है तो वह सबसे पहले हमें उत्तरी अरब सागर की ओर दिखेगा, जहां उसके बनाए हुए शहर के डूबे जाने की बातें होती हैं। नींद से उठ के वे सबसे पहले धरती के सबसे ताकतवर जानवर को मारने का सोचेगा, यानी कि इंसान, जिसके चलते वे सबसे पहले हमला न्यूजीलैंड देश पे करेगा, जो उत्तरी अरब सागर के सबसे पास है। जिस तरह से Cthulhu की शक्तियां बताई गई हैं, उस हिसाब से अकेला न्यूजीलैंड इस जीव को नहीं रोक पाएगा और दुनिया के सभी ताकतवर देश मुख्य रूप से अमेरिका, चाइना, रशिया और भारत को साथ आना होगा और इस जीव को मार गिराने का तरीका सोचना होगा। Cthulhu इतना ताकतवर है कि परमाणु हथियार ही इसे रोक सकता है, लेकिन उसे पूरी तरह से मार गिराने के लिए कितने परमाणु बम लगेंगे यह कहना बहुत मुश्किल है। कुल मिला के बात यह है कि अगर Cthulhu जैसा जीव असल में है और वे जाग गया तो उसे रोकना हम इंसानों के लिए बहुत कठिन होगा। धन्यवाद दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमें लाइक करें और हमारा चैनल Think Mysterious जरूर सब्सक्राइब करें।